हम लोगों ने EBCL में दो टॉपिक को कहा था कि एक दूसरे से कनेक्टेड है। कौन कौन सा टॉपिक था? एसेंशियल कमोडिटी एक्ट और legal metrology act. Essential commodity act में हमने देखा कि किस किस तरह के कमोडिटी को हम क्या कहते हैं, एसेंशियल कमोडिटी। और जिन चीजों को हम एसेंशियल कमोडिटी कहते हैं, एसेंशियल कमोडिटी एक्ट में सीजी का बस एक ही जो है वो बेसिकली प्रयास है, और वो क्या है कि एसेंशियल कमोडिटी लोगों तक जो है वो किस मैनर में पहुंचे, इक्विटेबल मैनर में, और किस प्राइस पे पहुंचे। और हमने वहां सारे डिस्कशन कर लिए थे, उससे रिलेटेड कहीं कोई दुख दर्द नहीं, उसी से बस आगे अब निकलते हैं। कहा कि ये जो है आपका Legal Meteorology Act, ये पहले भी था और पहले ये जाना जाता था standard weight and measurement act के नाम से। बदल गया, चेंजेस आ गए, नाम क्या दे दिया, Legal Meteorology Act. और पहले इसे किस नाम से जानते थे, standard weight and measurement act के नाम से। ये एक्ट कहता क्या है ये जरा सुनिए, क्योंकि इसमें बस एक बात है जो जनरल नेचर के क्वेश्चन को समझने के लिए वो बड़ा कहानी ठीक से सुन लीजिए, बाकी तो प्रोविजन पढ़ते रहेंगे। कहा गया कि जिन चीजों को लोगों तक सही मात्रा में पहुंचाना है, एक बड़ा चैलेंज और भी है, यानी कि सही जो है वो अमाउंट पे पहुंचाना है, उसका एक और चैलेंज है कि जो सामान हमें मिल रहा है, हमें कैसे पता कि वो सामान हमें उतना मिल रहा है जितने के लिए हमने पे किया है। आप कहिएगा सर इसका क्या मतलब है? अगर हमने कहा कि कोई सामान हमें खरीदना और हमने कहा कि एक केजी तौल दो, तो जब हम बोलते एक केजी तौल दो तो बोलता है जय हे भगवान, या खुदा, अल्लाह अकबर, वाहेगुरु दा खालसा वाहेगुरु दी फतेह, और उसके हाथ में सामान आता है और वो आपको हाथ में दे देता है और आप लेकर के चले आते हैं। ऐसे ही तौलते हैं चीजों को। जिसको दो केजी चाहिए तो दो बार ओम नमः शिवाय बोलेंगे, या जिस भी धर्म को मानते दो बार उसको याद करेंगे और दे देंगे। क्या ऐसे होता है? तो वो करता कैसे, कैसे आपको सामान देता है? उसके पास मेजरमेंट के लिए जो इक्विपमेंट होता है, जहां पे एक केजी के, एकदम ध्यान से मैंने पहले बोल दिया, एकदम ध्यान से समझिएगा और उसके बाद रिसर्च कीजिएगा। टी शर्ट पे फेयरलेस लिखने का मतलब ये नहीं होता है कि आप क्या हो गए, फेयरलेस हो गए। सारे लोग अपने मोबाइल को कहां रखेंगे? बस्ते में रखिए, क्योंकि जिनका मोबाइल दिखेगा वो OLX पे इमीडिएटली बेच दिया जाएगा।
वहां पे लोग, मैं बोल दूंगा फटाक से बेच देने के लिए, और बेचने के बाद अगर अच्छा पैसा आया तो सब मिलके पिज्जा खाएंगे, कम आया तो समोसा से काम चलाएंगे। और मैं बिल्कुल सही कह रहा हूं ये। तो अगर आप चाहते हैं कि समोसा पार्टी या पिज्जा पार्टी आपके मोबाइल से हो तो ठीक है, नहीं तो उसको ऐसे जगह पे रखिए कि मुझे दिखे नहीं। और चलिए आज से ये रूल जारी हो गया, अगर मुझे फोन दिख जाएगा, मुझे नहीं पता किस पर्पज से दिखा है, लेकिन मुझे आपका फोन जो है वो दिखना नहीं चाहिए क्लास शुरू होने से लेकर के अंत होने तक, ब्रेक में दिख सकता है। तो आगे आप एश्योर कीजिए कि फोन कहाँ रहेगा। ये नहीं कि सर मैंने तो देखिए फोन को छुआ भी नहीं लेकिन यहां रखा हुआ है। कहाँ रखिएगा उस फोन को? और बैग का चेन अच्छे से लगा हुआ कि मुझे ऐसे झांकने पे भी ना दिखे। अब ये आप जानिए कि कैसे आप सुरक्षित रखेंगे, क्योंकि क्या ना कोई भी चाबी देनी हो, कुछ भी है, कुछ भी हो जाए वो बस्ते के भीतर रहेगा। चलिए जिसको चाबी और ये देना है उसके साथ जो है वो पहले ही दे दीजिए, जो लोग हैं वो चाबी पहुंचाते रहेंगे। चलिए ध्यान से आप सुनिए। Legal Meteorology Act में आपने जो है कहा एक केजी सामान चाहिए, दुकानदार ने एक केजी का एक बटखारा रखा, एक तरफ सामान रखा, उसके बाद दोनों जो है वो लेवल फिक्स हो गए तो आप सामान ले लेते हैं। यही है मतलब। दो केजी तो एक तरफ दो केजी का बट्टा बटखारा जो भी देखते हैं साइज में वो रखा है, इधर आपने सामान को ले लिया। अब मुझे एक बात बताइए, वो चीज एक केजी ही है, ये आपको कैसे पता चला? क्योंकि उस पर एक केजी लिखा हुआ था। अब मुझे बताइए वो एक केजी तभी ना जब उसमें एक केजी के लायक जो है वो लोहा या आयरन है, उसी से तो एक केजी बना है। लेकिन मुझे बताइए अगर उसमें मैंने आयरन ही डाला है 900 ग्राम या 950 ग्राम के लायक, तो वो जब भी तौलेगा तो 50 ग्राम कम तौलेगा या नहीं? आप गए और कहा एक लीटर चीज दीजिए, दूध वगैरह या कोई भी चीज, अब वो जो तौलने वाला है उसी को नीचे से ठोक दिया, वर्ल्ड कप नायक मूवी जैसा, तो अब जो है वो थोड़ा पीछे की तरफ ठोक दिया। अब अगर उससे किसी चीज को करेंगे तो उसमें कुछ एमएल क्या आएगा, कम आएगा। या वो जो तौलने वाला है, जिस चीज से हमने मेजर किया है, अगर उस चीज को थोड़ा छोटा कर दे हाइट, तो मेटल का ही तो बना हुआ है, और डायमीटर थोड़ा कम कर दे तो जिस चीज से चीजों को तौल रहे, ऐसे ही तो कहीं कुछ होगा, ऐसे ही मान लीजिए। अब अगर मान लीजिए इसके हाइट को मैंने यहां कर दिया तो कुछ एमएल तो कम आएगा, नहीं आएगा? लिखा हुआ है मैंने इस पे 200 एमएल, लेकिन मैंने यहां से कम कर दिया। या मैंने जो है वो ये जो रेडियस है थोड़ा सा रेडियस कम कर दिया, अब मुझे बताइए कम आएगा या नहीं आएगा? अगर इसमें कम आएगा तो इस केस में आपके पास क्या सॉल्यूशन अवेलेबल है, क्या डिफेंस अवेलेबल है? कहा गया कि उसी के लिए तो ये बनाया गया जिसका नाम क्या है, Legal Meteorology. आप गए एक मीटर कपड़े खरीदने के लिए, आप कहिएगा सर आप गरीब हो गए, हम ऐसे नहीं खरीद के पहनते, हम तो सीधे रेडीमेड में जाते हैं, ली, लिवाइस, मैडम, वर्साचे। हम लोग बेसिकली जब छोटे थे तो हम दोनों भाइयों को बैंड पार्टी का ड्रेस दिया जाता था और एक जैसा ड्रेस होना चाहिए वरना दोनों लड़ेंगे। तो कपड़े थान में भी मिलते हैं, ऐसे लपेटा हुआ रहेगा, मीटर और स्केल से आप उसको मेजर करते हैं और काटते हैं, दर्जी उसे सिलता है, टेलर उसे सिलता है। तो हम दोनों लड़े नहीं, इसीलिए एक ही थान से निकाले जाते थे, उसी से कटवाए जाते थे, शर्ट भी उसी से। अब वो तौलने वाला एक मीटर होता है, अगर देखेंगे स्टील का बना होता है, उस पे छोटे छोटे जो है वो खांचे बने हुए, जो स्केल पे लिखा हुआ है कि इतने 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 तो ये एक हो गया, फिर ऐसे ऐसे छोटे छोटे, फिर ऐसे, यही तो है। सौ सेंटीमीटर होगा तो क्या हो जाएगा? अब मुझे कैसे पता कि वो पूरे के पूरे जो है वो सौ सेंटीमीटर है? कहा गया कि ये सौ सेंटीमीटर है, अगर वो मान लीजिए सौ सेंटीमीटर की जगह मान लीजिए पचानवे सेंटीमीटर है तो आपको जो कपड़ा मिला वो पांच सेंटीमीटर कम मिला या नहीं मिला? कहा गया फिर करे तो क्या करें? कहा आप थोड़ा ना कुछ करेंगे, समस्या है इसीलिए एक्ट बनाना पड़ा और नाम क्या दिया, Legal Meteorology. पहले नाम था स्टैंडर्ड वेट एंड मेजर, आसान हो जाता था समझना। उसके बाद इन्होंने एक डिपार्टमेंट बना दिया इस चीज से निपटने के लिए कि अगर आपको इससे रिलेटेड गिला शिकवा है, इससे रिलेटेड किसी तरह का गिला शिकवा, तो आप कहां जाएंगे? एक डिपार्टमेंट में जिसका नाम बना दिया Legal Meteorology डिपार्टमेंट। इसीलिए एक्ट को बोल दिया, नया एक्ट क्या बना गया, Legal Meteorology Act हो गया। और पहले नाम क्या था, standard weight and measurement act. ये नाम इसीलिए बोल रहा हूं ताकि कहीं सुने तो आपको ये ना लगे कि हमने ये एक्ट नहीं पढ़ा है या इसके बारे में हमें कुछ पता नहीं है। वो पुराना नाम था, नया नाम क्या है, Legal Meteorology Act. तो इस एक्ट में आपको जानना है कि वो कौन सा, ध्यान से, वो कौन सा बटखारा है, वो कौन सा जो है वो आपका जो है वो कहिए लीटर है या कौन सा वो मीटर है जिससे चीजों को तौला जाए, नापा जाए। और अगर चीज पैकेट में है तो उसमें जितने चीज है उतने चीज जो है वो दिया हुआ है या नहीं, जो कहा हुआ है वो चीज है या नहीं। कहा कि इसका मतलब जब भी हम सामान खरीदेंगे या तो जो है हम लूज में खरीदेंगे और उसे या तो वेट करेंगे या क्या करेंगे, मेजर करेंगे, और या फिर वो किसमें होगा, पैकेट में होगा। इन तीनों चीजों के लिए इन्होंने रूल बना दिया और कहा कि अगर कोई एक केजी का बटखारा आपको कम लग रहा है तो इसका भी उपाय है। यही सब तो बताया जाएगा कि कैसे हम रिलीफ लेंगे और कैसे जो है अगर कमी है तो उसके लिए हम जो है वो प्रोटेस्ट करेंगे और हमें वो कंपनसेशन मिलेगा। कहा कि ये एक केजी का बटखारा बनाने वाला गली गली में जो है वो गलत बटखारा बना रहा है तो कहा तभी तो हम कहेंगे कि सबको बटखारा बनाने का लाइसेंस नहीं देंगे, उसमें अथॉरिटी का एक खास तरह का सील होता है। और आप एक केजी का बटखारा देखिएगा दुकानदार के, तकरीबन आपको 95% केसेस में वो गलत मिलेगा, क्योंकि सही वाला मैं आपको बता दूंगा कैसा होता है। और आप ढूंढिएगा, मैं आपको कह रहा हूं 99 से ज्यादा परसेंट केसेस में आप जिस बटखारे से टकराएंगे वो गलत वाला रहेगा। इसीलिए क्योंकि जब सबके पास ही वही रहेगा तो वही क्या मान लिया जाता है, सही। और सही है कैसे, और आपको चैलेंज करना है उसको, तो कहां चैलेंज करेंगे, वो सारा कुछ हमें इसमें देखना रहेगा। और अगर पैक्ड कमोडिटी है तो उस पर क्या क्या पैकेट पे लिखा हुआ होना चाहिए, कौन इन बटखारे को बना सकता है और कौन उसे रिपेयर कर सकता है। आज के डेट में ग्लोबल ट्रेड होता है, जब ट्रेड ग्लोबल होगा तो इसका मतलब है कि चीजों को जब यहां से जो है वो वेट करके और मेजर करके भेजा जाएगा तो उस चीज को इंडिया से बाहर भी रिकॉग्निशन तब मिलेगा जब हमारे बटखारे को, यानी हमारे वेट करने वाले और हमारे मेजर करने वाले इंस्ट्रूमेंट को इंटरनेशनली ओके कहा गया है। वरना हम बोलेंगे एक मीटर, वो बोलेगा तेरा मीटर ही नकली है। मीटर तो है एसआई यूनिट, लेकिन आपने कौन से वाले मीटर से दिया, जिसमें 100 सेंटीमीटर होते हैं वो वाले, या जिसमें 95 होते हैं। कहा इसके लिए जो है इंटरनेशनल ट्रेड के लिए कहा गया कि जो बटखारे बनाए जाएंगे उसके लिए भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन बनाया, जैसे हम लोग आर्बिट्रेशन कंसिलिएशन में पढ़े थे इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन को लेकर के, कहा वैसे ही यहां पे इंटरनेशनल बॉडी बनी और उस बॉडी का काम है कि दुनिया के हर एक देश में जहां भी चीजों को वेट और मेजर करके बेचा जाता है वहां पे जो भी उनके बटखारे हैं उस पे एक खास तरह का सील और स्टैंप लगेगा, जो इस बात को बताएगा कि अगर इंटरनेशनल बॉडी का स्टैंप लग गया है, सील लग गया है, तो अब इस बटखारे से जो भी तौला जाएगा उसको इंटरनेशनली क्या माना जाएगा, अप्रूव। अगर कोई मैन्युफैक्चरर जो एक केजी का बटखारा, दो केजी का बटखारा, पांच केजी का बटखारा बना रहा है, बट्टा बना रहा है, जो भी नाम कहिए, बात समझ में आ रही जो बटखारा या बट्टा कह रहे हैं, यानी वो इंस्ट्रूमेंट जिससे नापा तौला जाता है उसको इंटरनेशनल लेवल पे जिस स्ट्रक्चर का बोला गया वैसा ही बनाया जा रहा है ना। आप एक केजी का देखिएगा, आपको कुछ इस तरह का शेप दिखेगा, कुछ ऐसा ही दिखेगा। मैं कोशिश तो किया अच्छा बनाने का, लेकिन नहीं रहता है कुछ इस तरह का, नहीं बना अभी भी, पेंटागन हेक्सागन जैसा रहता है। लेकिन आप देखिएगा वहीं पे पांच ग्राम और दस ग्राम देखिएगा, ये दिखेगा सोनार की दुकान पे, ज्वेलरी हाउस में।
और ये आपको पीतल का दिखेगा, ब्रास का, ये आपको दिखेगा आयरन का। तो कहा गया कि ये सारा का सारा चीज जो इंटरनेशनल बॉडी तय करती है, और अगर उसके अकॉर्डिंग आप जो है वो चीजों को बनाते हैं तो आपके बटखारे को इंडिया के किसी कोने में नहीं बल्कि वर्ल्ड के किसी भी कोने में आप इस बटखारे को भी बेच सकते हैं। का ये भी तो एक गुड्स ही है, इंडिया में ही सिर्फ एक केजी तौलने वाले लोग नहीं, इंडिया से बाहर भी तो तौलने वाले लोग हैं। तो यहां जो एक केजी का बट्टा और बटखारा बनाता है वो कैसे इंटरनेशनली जो है वो वैलिड माना जाएगा, इसके लिए कौन सी बॉडी बनी? इंटरनेशनल बॉडी। और उन्होंने एक सर्टिफिकेशन सिस्टम जारी किया कि जिसपे हम ये सर्टिफाई कर देंगे वो फुल प्रूफ, दुनिया के किसी भी कोने में वो जाएगा तो उसे एक केजी क्या किया जाएगा, माना जाएगा। इन्हीं चीजों को हमें पढ़ना है। शुरू करें पढ़ना। चलिए, पढ़ाया नहीं, अभी बताया कि पढ़ना क्या क्या है। Legal Meteorology का एकदम ध्यान से, अभी आपको यहां से कुछ भी नहीं करना है, बस करना क्या है, प्रवचन सुनना है। कुछ जगह ऐसा भी होगा जहां पे मैं सीधे आपके जो है वो नोट्स पे आऊंगा, तो वो मेरे अकॉर्डिंग चलने दीजिएगा, मैं आपसे तो ज्यादा काबिल हूं। बुरा लग गया नहीं तो मुझे आपसे ज्यादा अच्छा तरीका पता है, इसीलिए कुछ जगह पे मैं सीधे बुक को निकलवाऊंगा। अब जहां बुक निकलवाऊंगा वो ये नहीं सर थोड़ा पीपीटी बताओ ना पहले, और जहां पहले पीपीटी निकले सर सीधे कहां आ जाओ, बुक पे। तो जहां जैसे रिक्वायरमेंट रहेगा वहां वैसे हम चलेंगे। पहले जरा इसके एक सारे बातों को सुनते चले जाइए, और जिस जगह को बोलूंगा कहीं लिखना या कुछ तो उसको बस कॉपी करेंगे। कहने की Legal Meteorology बेसिकली वो ब्रांच है जो वेट और मेजरमेंट से रिलेटेड जितने भी टेक्निकल, जितने भी लीगल एस्पेक्ट है उनको क्या करता है, डील करता है। उसको हम क्या कह देते हैं, Legal Meteorology कह देते हैं। और किसी भी तरीके, कोई भी वो तरीका, वो मेथड, वो विधि जिसके जरिए आप किसी भी जो है नापने या तौलने वाले, यानी कि वेट और मेजर करने वाले चीजों को सही ठहराते हैं या एरर को ढूंढते हैं, उस प्रोसेस को कहते हैं कैलिब्रेशन। यानी वो तरीका जिससे आप इस नतीजे पे पहुंचते हैं कि इस एक केजी में कितनी कमी है, ये एक केजी है या नहीं, ये एक लीटर है या नहीं, ये एक मीटर है या नहीं। तो कह रहे हैं कि वो तरीका, वो सारे एक्टिविटीज जिन एक्टिविटीज के जरिए आप एरर ढूंढते हैं, गलती ढूंढते हैं, किस चीज में, वेट में या मेजर में, इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, कैलिब्रेशन बोलते हैं। कहा कि अब सबसे बड़ा और सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट यहां पे है तीन स्टैंडर्ड के बारे में, वर्किंग स्टैंडर्ड, सेकेंडरी स्टैंडर्ड और रेफरेंस स्टैंडर्ड। ध्यान से समझिएगा। कहा कि वर्किंग स्टैंडर्ड हम किसको कहते हैं? आप दुकान में जाते हैं, ठेले वाले के पास जाते हैं, आप उसे कहते हैं एक केजी एप्पल देना।
एक केजी एप्पल जब आप कहते हैं तो वो एक केजी का बटखारा एक तरफ रखता है और दूसरी तरफ एक केजी देना क्या कर देता है, शुरू कर देता है। ये जो एक केजी का बटखारा है ये हमारा कहलाता है वर्किंग स्टैंडर्ड। क्यों कहलाता है वर्किंग स्टैंडर्ड? क्योंकि डे टू डे लाइफ में जिस चीज के जरिए वर्क होता है वेट करने का और मेजर करने का, उसको क्या कह देते हैं, वर्किंग स्टैंडर्ड। कपड़े वाले के दुकान में जो आपको वो मीटर स्केल दिखता है वो क्या है, वर्किंग स्टैंडर्ड। दूध वाले के पास, तेल वाले के पास या किसी और जगह पे, जिस जगह पे जाकर के आपको वो एक लीटर या दो लीटर का जो है वो दिखता है मेजर करने वाला, वो क्या कहलाया, वर्किंग स्टैंडर्ड। आपने ठेले वाले को बोला तौलने के लिए, उसने एक केजी का बट्टा एक तरफ रखा, सामान दे दिया, आपको डाउट हुआ कि वजन कम है, आप दूसरे के पास जाकर के तौलवाते हैं, उसने भी एक केजी का बटखारा रखा, again this is working standard, और तौल दिया, कहता बिल्कुल सही है, आपको डॉट, दोनों गलत कह रहा है। अब ऐसे केस में उस वर्किंग स्टैंडर्ड को कैसे चेक कीजिएगा? अब क्या कीजिएगा, एक केजी का तो बटखारा है, कोई ईंट पत्थर तो तौल नहीं रहा है, वो तो बटखारे से तौल रहा है। अगर आप उसको चेक करना चाहें तो इसके लिए हमारे पास है सेकेंडरी स्टैंडर्ड, और सेकेंडरी स्टैंडर्ड जो है हमेशा डीएम ऑफिस में रखा हुआ रहता है। किस ऑफिस में? डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास, हर डिस्ट्रिक्ट में। आप इस वर्किंग स्टैंडर्ड को लेकर के जाइए और इस वर्किंग स्टैंडर्ड को जो है आप क्या करेंगे, चेक करेंगे। किस चीज से? सेकेंडरी स्टैंडर्ड। आप कहिएगा सर वहां जो है वो कैसे सही होगा? कहा कि उन्होंने जो है वो आयरन उतना ही डाला है और वो वहां पे रखा हुआ है। आप एक तरफ रख दीजिए सेकेंडरी स्टैंडर्ड, एक तरफ क्या रख दीजिए, वर्किंग स्टैंडर्ड। इसने अगर कम आयरन डाला होगा तो तुरंत पता चल जाएगा, क्योंकि सेकेंडरी स्टैंडर्ड दिख रहा है कुछ और और वर्किंग स्टैंडर्ड में कुछ और दिख रहा है। कहा सर ये भी तो हो सकता है कि ये जो हमारा सेकेंडरी स्टैंडर्ड क्या है जहां पे रखा हुआ है, ये सेकेंडरी स्टैंडर्ड जहां पे रखा हुआ है उस जगह पे जो है वो कहिए कि धूल के कारण या जो है वो इन्वायरमेंट के इफेक्ट होने के कारण क्या हो रहा है, इन्वायरमेंट के जो है वो इफेक्ट होने के कारण वहां पे रस्ट लग गया हो, वहां पे आपका जंग लग गया हो। कह रहे हैं कि अगर ऐसा हुआ है तो ऐसे केस में जो है वो भी थोड़ा झड़ गया होगा, कोई बात नहीं है। अगर आप सेकेंडरी स्टैंडर्ड को भी वेरीफाई करना चाहते हैं कि भाई सेकेंडरी स्टैंडर्ड भी सही है या नहीं है, तो उसको किससे कोरिलेट कर सकते हैं, रेफरेंस स्टैंडर्ड से। और कहा कि ये जो हमारा रेफरेंस स्टैंडर्ड है, ये रेफरेंस स्टैंडर्ड हमारा जो है वो कैसे है, कह रहे कि रेफरेंस स्टैंडर्ड हमेशा आपका जो है वो रहता है डिपार्टमेंट ऑफ Legal Meteorology.
कहां पे? डायरेक्टर ऑफ Legal Meteorology के पास है। और ये वैक्यूम बंद में रहता है, जहां पे हवा वगैरह नहीं लगेगा ताकि उसमें जंग वगैरह ना लगे और कुछ झड़े नहीं। और ये इस मेटल का होता है कि जिसमें रस्ट नहीं लगेगा, जंग नहीं लगेगा। तो इसका मतलब है कि सेकेंडरी स्टैंडर्ड को वेरीफाई किस स्टैंडर्ड से कर रहे हैं? रेफरेंस स्टैंडर्ड से। तो इसका मतलब वर्किंग स्टैंडर्ड वो स्टैंडर्ड है जो कह रहे set of standard of weight and measure made by verification of what? Standard weight. एक केजी बोला तो एक केजी को तौलने के लिए पहले वर्किंग स्टैंडर्ड, लेकिन वर्किंग स्टैंडर्ड में अगर डाउट हुआ तो उसको चेक करने के लिए क्या है हमारे पास? Secondary standard. सेकेंडरी स्टैंडर्ड को वेरीफाई करने के लिए हमारे पास क्या है? Reference standard. क्लियर है ये? अब देखिए कौन कौन सा जो है वो एस्पेक्ट लिखा हुआ होना चाहिए। ये तो था तब जब आप चीजों को क्या कर रहे हैं, खुले में ले रहे हैं, लेकिन आप पैकेट में भी तो चीजों को लेते हैं। अगर पैकेट में लिया तो कह रहे अगर चीजों को पैकेट में ले रहे हैं तो ये सारी बातें उस पैकेट पे लिखा होना क्या है, जरूरी है। एक बार जरा आप खुद से पढ़ के देखिए कि क्या आप जब चीजों को लेते हैं तो ये सारा चीज दिखता है। जो आप पैकेट इतना सारा कुरकुरे या बाकी चीज खाते हैं पीते हैं तो उनमें ये सारी बातें लिखी हुई होती है। देखिए जरा, देख लिया, समझ भी लिया, तो मेरी तो जरूरत ही नहीं है। कह रहे पहला name and address of manufacturer, किसने चीजों को बनाया है वो लिखिए। अगर मैन्युफैक्चरर और पैकर अलग अलग है तो दोनों लिखिए। क्यों? ये तो सोचिए कि आखिर ये लिखा क्यों जाता है पैक्ड कमोडिटी पे। मैन्युफैक्चरर का नाम इसीलिए कि कल को खाए और फूड पॉइजनिंग हुआ तो पकड़े किसको, मैन्युफैक्चरर को। लेकिन कह रहे हैं कि पैकर का भी नाम लिखो जब मैन्युफैक्चरर और पैकर क्या हो, अलग अलग हो। आप कहेगा सर इसमें अब पैकर क्या करेगा, कॉन्टामिनेशन तो कहीं भी हो सकता है ना, कुरकुरे वगैरह आप देखिएगा बनाने वाला कोई और है, पैकर कोई और है, देखिएगा लिखा हुआ रहता है, मार्केटेड बाय कुछ और लिखा हुआ रहेगा, तो उनपे अलग अलग बेसिकली होते हैं। अब हो सकता है कि कुरकुरे या लेज वाले ने बनाया पूरा का पूरा खूब सारा ट्रक का ट्रक और ला करके किसके पास गिरा दिया, पैकर के पास, जो उसको पॉलिथीन में क्या करेगा, पैक करेगा, और पैक करने के बाद क्या करेगा, चीजों को आगे जो है वो भेजेगा। अब हो सकता है कि बना के जो आया वो तो एकदम बढ़िया, बहुत हाइजेनिक, लेकिन पैकिंग करने वाला जो लोग हैं आराम से हाथ गंदे हैं और उसी में क्या कर रहा है, पैकिंग कर रहा है। कभी नोज बह रहा है तो फिर पैक कर दिया। आपको मजाक लग रहा होगा, अगर आप कहीं भी ब्रेड बनता हुआ देख लेंगे, यकीन मानिए आप ब्रेड खाना छोड़ देंगे। मैं बिल्कुल नहीं खाता ब्रेड। अगर आप ब्रेड बनता हुआ, आप कहेंगे सर सारा कुछ दुनिया में आप ही देखें, नहीं जी मैं ऑडिट पे गया हूं इसीलिए मैंने देखा है। पहले की ऑडिट की बात करो, आजकल तो सबके पास जो है वो मशीन है। तो ब्रिटेनिया और क्यों बोला जाता है अच्छे कंपनी का थोड़ा यूज करने, <clears throat> क्योंकि ये सारे के सारे लोग ऑटोमेटिक मशीन का इस्तेमाल करते हैं। और बहुत सारे जगहों पे जहां छोटे लेवल पे काम होता है वहां पे आपका जो है वो मैनुअली काम होता है। ब्रेड जब बनता है तो आटा मैदा इनको आप पहले मैश किया जाता है, जैसे घर में आटा गूंथते हैं वैसे ही जो मैश किया जाता है। तो क्या हाथ से, बहुत बड़ा सा टब होता है, समझ लीजिए इस रूम से बड़ा, हाँ जी इस रूम से बहुत बड़ा, और उसका हाइट मेरे घुटने तक समझ लीजिए या इससे थोड़ा कम, और इसमें जो है वो ढेर सारे मजदूर और आटा और ये मैदा डाल दिया गया, हाँ जी पानी वगैरह सारा, और अब कर क्या रहे हैं वो, लेफ्ट राइट, ये ऐसे ऐसे इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इससे आटा क्या हो रहा है या मैदा गूथा जा रहा है, हाथ से तो होगा नहीं, और वो गूथा जा रहा है। अब उसी में जो है वो किसी को जो है वो खांसी, अब आप खुद सोचिए, और, और आप कहिएगा सर बाहर क्यों नहीं जा रहे हैं, बाहर क्यों नहीं जा रहे हैं? क्योंकि चलिए पैर में तो पॉलिथीन पहना हुआ है, लेकिन अब अगर वो बाहर जाएगा तो सारा का सारा बेकार होगा, तो इसीलिए उसको उसी में रहने, तो मालिक मार के जो है वो चौखट बना देगा। तो इसीलिए में वो सारा सांस्कृतिक कार्यक्रम वहीं पे हो रहा है। तो इसीलिए कभी भी जब ब्रेड या बिस्किट इस तरह का कोई भी चीज खरीदे, और, और एक और भी बात, अगर आप कभी कुकीज वगैरह लोकल खाते हैं जो आपको बहुत ज्यादा क्रिस्पी लगता रहता है, बी वेरी केयरफुल, उसके क्रिस्पी होने में एक वो भी टेस्ट हो सकता है। इसीलिए जो है वो पैक्ड कमोडिटी और इस तरह का जो अच्छा क्वालिटी वो सब मशीन से बनाते हैं, और लोकल में ये क्वालिटी आपका चल रहा होता है। बस मैंने तो आपको सच्चाई बताई है। अब आइए, इसीलिए मैं यूज करता नहीं। If manufacturer is not the packer, कह रहे हैं कि हो सकता है जो पैक कर रहा हो वो हाइजेनिक तरीके से नहीं कर रहा, तो उसका भी क्या होना चाहिए, या हो सकता है पैक करने वाला ने 100 ग्राम नहीं डाला हो। कह रहे हैं कि जो भी हो दोनों का नाम दो, कॉमन और जेनरिक नेम ऑफ कमोडिटी दोनों दीजिए। जैसे ये दवाइयों में होता है, आप देखिएगा लिखा रहता है क्रॉसिन, लेकिन उसके बाद देखिएगा लिखा रहता है पैरासीटामोल 500 mg या 650 mg। तो कहा कि जिस चीज में सॉल्ट नेम हो और जेनरिक नेम यानी कि कॉमन नेम हो, दोनों नेम आपको क्या करने पड़ेंगे, लिखने पड़ेंगे। नेट क्वांटिटी कितना है, 100 ग्राम, 50 ग्राम, 200 ग्राम, 1 केजी, वो लिखिए। अब याद रखिए पैक्ड कमोडिटी छोटा से छोटा बड़ा से बड़ा हो सकता है, यह सब पैक्ड कमोडिटी के लिए भी है, एक्सेप्शन को छोड़ करके। Month and year of manufacturing and packing if applicable. अगर मैन्युफैक्चरिंग और पैकिंग अलग अलग डेट में होगा तो क्या करना पड़ेगा, दोनों लिखना पड़ेगा, क्योंकि आपको इसके बाद लिखना है या तो एक्सपायरी डेट या आपको लिखना है बेस्ट बिफोर, दोनों में से कोई एक लिखिए। अगर आपने लिख दिया मैन्युफैक्चरिंग और लिख दिया बेस्ट बिफोर 3 ईयर, तो उस केस में क्या होगा, हमें पता चल जाएगा कितने दिन तक इसे यूज करना है। या आपने लिख दिया date of manufacturing and expiry, तो भी हमें पता है। लेकिन मुझे एक चीज बताइए, अगर लिखा हुआ है date of manufacturing and best before 3 year, तो फिंगर का यूज करके निकालना पड़ेगा, और बहुत सारे लोग इसमें कंफ्यूज कर सकते हैं। इसीलिए अगर आपका दवाई है तो दवाई के केस में कहा गया कि आप दोनों चीज लिखेंगे, यानी कि इस केस में आपको जो है बेस्ट बिफोर लिखना अलाउड नहीं है, आपको साफ तौर पे दोनों चीज क्या लिखना पड़ेगा, date of manufacturing and expiry, ताकि लोग वो डेट देख करके तुरंत देख ले कि नहीं आज ये डेट अभी नहीं आया है। क्योंकि अगर ये लिखा रहता है कि डेट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग और दूसरे जगह कहीं कोपचे में लिखा हुआ है कि बेस्ट 3 इयर्स या 36 मंथ्स, तो काउंटिंग में थोड़ा सा क्या हो सकता है, दिक्कत हो सकता है। यूनिट सेल प्राइस ऑफ कमोडिटी। अगर कोई चीज पैकेट में है तो कभी-कभी देखिएगा कि पेन वगैरह का सेट आएगा दस का, पेंसिल का, तो एक का भी दाम बताइए और उस पूरे जो है वो किसका दाम बताइए, यूनिट का भी जो है वो प्राइस बताइए। डायमेंशन ऑफ कमोडिटी, अगर किसी चीज का डायमेंशन मैटर करता है तो बहुत सारा चीज होता है जो डायमेंशन के बेसिस पे लेते हैं, डायमंड या और कोई भी चीज है, या आप कभी-कभी देखते हैं कुरकुरे वगैरह ही मैड एंगल ट्रायंगल, तो कोई जो है वो इस शेप में, तो कोई हार्ट शेप में, कोई कुछ, तो वैसे केस में आपको उसका क्या बताना है, डायमेंशन भी बताना है। एनी अदर मैटर, ये इसलिए लिखा ताकि ये लिस्ट आपका क्या हो, इंक्लूसिव हो, ना कि क्या हो, एग्जॉस्टिव हो। यहां पे मैंने कुछ ज्यादा चीजों को लिखा है, इसीलिए लिखा है क्योंकि मुझे लगता है कि कहीं उन्होंने इसको पूछ दिया तो मैंने आपके नोट्स में भी ये दिया हुआ है, लेकिन वहां पे थोड़े लाइंस कम दिए हुए हैं क्योंकि आपके इस वाले जगह पे प्री पैक्ड कमोडिटी करके जो है मैंने सेंटेंस दिया हुआ है। तो आप यहां पे इसको फटाक से बस कॉपी करेंगे, ये कॉपी करेंगे, हालांकि ये ऑलरेडी दिया हुआ है लेकिन वो छोटे और स्मॉल लाइंस में है। डन कीजिए, फिर बात करते हैं।
अच्छा, एक बार क्लास में।
डन। चलिए, अगर चीजें आपने जो है वो खरीदी है, और ये चीजें आपने कैसे खरीदी है, आपने चीजें खरीदी है या तो वेट से या मेजर से, तब तो हमने प्रोविजन देखा कि भाई हमारे पास तीन तीन तरह के हैं, वर्किंग स्टैंडर्ड, सेकेंडरी स्टैंडर्ड और रेफरेंस स्टैंडर्ड। लेकिन यही अगर हमने जो है वो पैक्ट लिया है तो यहां पे अब देखिए एक एस्पेक्ट जिसका नाम है डिसेप्टिव पैकेज, इसको ध्यान रखिएगा, और ये मैं एक्स्ट्रा करवा रहा हूं क्योंकि ये कभी-कभी आपके एग्जाम में पूछ दिया गया है, जबकि सिलेबस में ये बस एक वर्ड दिया हुआ है। डिसेप्टिव पैकेज क्या है पहले सुन लीजिए, तब लिखने का काम कीजिएगा। डिसेप्टिव पैकेज कहते किसको है? कहा गया कि डिसेप्टिव पैकेज का मतलब है कि आपने कोई भी ऐसा पैकेट बनाया जो पैकेट आपने बड़ा बनाया, जबकि ये पैकेट जो है वो बड़ा नहीं होना चाहिए था और आपने बड़ा बनाया जानबूझ करके सामने वाले को मिसलीड करने के लिए।
क्या मिसलीड करना चाह रहे हैं? सामने वाले को आप बताना चाह रहे हैं कि इसमें इतना नहीं इतना है, तो वो क्या कहलाया आपका? डिसेप्टिव पैकेज। नहीं, अब इसी में जैसे हम लोग आगे बढ़ते हैं, आप कुरकुरे और लेज खरीदते हैं और देखते हैं कि कितना जो है, जब आप उसको फोड़ते हैं, फाड़ना तो अच्छे तरीके से हुआ, फटाक करते हैं। हम लोग जब आपके तरह स्टूडेंट थे तो अकेले अकेले तो नहीं खरीद पाते थे, ट्वेंटी रुपीज वाला जो है वो चार लोग कॉन्ट्री करके खरीदे, खरीदने के बाद डिस्ट्रीब्यूट होता था। अब उसमें जो है वो जो समूचे वाले हैं वो अलग, टूटे वाले अलग, और तब बंटवारा होता था कि जो समूचे वाले वो चार चार हिस्से में पड़ा, फिर टूटे वाले आधे आधे करके जो है वो चार पांच पड़ा, ऐसे करके। और पैकेट में कौन खाएगा? जिसने इनिशिएटिव लिया था कि पैकेट मंगाया जाए। वो ऐसा इसीलिए क्योंकि देखिए कि उसमें साइड में थोड़ा सा लगा रहता है, और पूरा खाने के बाद उस कोने में से, कोपचे में से वो नमक वाला निकाल के चाटने का मजा ही कुछ और है, क्योंकि तब तक सबके मेन जो है वो खत्म हो गए रहते हैं और वो जो है वो आप चटकारा ले रहे होते हैं। अब कहा गया कि वो जो है वो इतना बड़ा सा और उसमें जो इतना थोड़ा सा है, कहा गया क्या ये डिसेप्टिव पैकेज है? तो डिसेप्टिव पैकेज के लिए कहा गया कि नहीं, आप जब डेलिबरेटली कंज्यूमर को मिसलीड कर रहे हैं और ये इंप्रेशन दे रहे हो कि इसमें ज्यादा है। जैसे मैं एग्जांपल देता हूं, बिल्कुल सच्ची घटना है, मेरी और मेरे भाई की दुखभरी कहानी है, सुनेंगे? छोटे में हम लोग हमेशा बर्थडे का वेट करते थे। आज अगर बर्थडे खत्म हो गया तो आज से ही अगले साल का वेट कर रहे हैं कि अगले साल फिर बर्थडे कब आएगा। रीजन ये था कि पैसे पापा के खर्च होते थे, गिफ्ट हमें मिलते थे। तो हम लोग करते क्या थे, एक कॉपी लेते थे और उस कॉपी में लिखते थे कि किस बर्थडे को किसने क्या गिफ्ट दिया, किसने जो है वो क्या गिफ्ट दिया, ये लिखते थे। ऐसा इसीलिए क्योंकि उसका भी बर्थडे होगा तो क्या करेंगे, उसी चीज को जो है वो क्या करेंगे, गिफ्ट करेंगे, यानी उसको वैसा ही गिफ्ट देंगे। अगर कोई बहुत अच्छा गिफ्ट हमें दे रहा है तो हम भी क्या करते थे, उसे अच्छा वाला गिफ्ट देते थे। अगर कोई सरा वाला गिफ्ट दिया तो उसे भी क्या करते थे, सरा वाला देते थे। और अक्सर गिफ्ट में मिलता क्या था, पेन और कॉपी। जमाना भी तो था, ट्रेडिशन था पुराना था, और उसमें भी कुछ तो ऐसा होनहार होता था कि जमाने के लिए कोर्स जैसा बुक दे देता था। अगर कॉमिक्स दे तो अच्छी बात है, टॉय दे तो अच्छी बात है, कमबख्त बुक देता था। बुक क्या पापा कम दे रहे हैं, जो दे रहे हो लिख के रखते थे। अब देखिए हमने लिस्ट निकाला क्योंकि आज बी का बर्थडे है, तो देखा उसमें हमने लिखा हुआ है सरा हुआ कॉपी और सस्ता वाला पेन, ऐसे ही लिखते थे ताकि ध्यान रहे कि कैसा था। अब जो है वो घर में जो भी सामान आता था, कुकर वगैरह ये सब, उन सब के पैकेट हम लोग संभाल के रखते थे।
हर चीज के, क्योंकि वो काम आता था पैकिंग करने में। और जितने भी लोग घर में गिफ्ट देते थे वो सारे रैपर हम लोग जो अच्छे से उखाड़ते थे ताकि वो फटे नहीं, और बाद में उसे बेड के नीचे ऐसे करके रख देते थे ताकि वो सीधा हो जाए। और जब किसी का बर्थडे रहेगा तो उसको क्या करेंगे, फिर से पैक करके जो है वो देंगे। इससे होता ये था कि पापा पैसे देते थे और कहते थे कि जॉब पैक करा लेना, वो पांच रुपए हमारे। तो ऐसे गरीबी में हमारे दिन बीत रहे थे, तो वो पैसे जो मिला वो हमारा हो गया। अब जो है वो हमने निकाला अपना इंस्ट्रूमेंट पैकिंग वगैरह का, पापा से तो पैसे मिल गए कि गिफ्ट के जो है वो तो अलग है, वो तो मिले ही मिला, साथ में इसको पैक कराने के जो है वो भी हमें मिल गए। अब जब वो भी मिल गया तो जो है हमने अपना काम शुरू किया, निकाला अपना रैपर और लिया बड़ा सा जो है वो प्रेशर कुकर का वो डब्बा, साढ़े छह साढ़े आठ लीटर वाला, बड़ा सा हो जाता था। उसके भीतर एक सरा हुआ पतला सा कॉपी रखा, लेकिन उसको सेलो से चिपका दिया, वरना वो ढक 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 आवाज करेगा, पता चल जाएगा। फिर उसके ऊपर एक पेन रखा <clears throat> वो भी सस्ता वाला, फिर सेलो लगा दिया ताकि ढक ढक आवाज ना करे। और उसके बाद उसे अच्छे तरीके से पैक किया मल्टीपल कलर से। क्यों? क्योंकि लोगों ने जब गिफ्ट दिया होगा तो किसी ने अलग तरह का रैपर दिया होगा, किसी ने अलग तरह का। वो डब्बा तो इतना बड़ा है कि उसमें तो दो तीन रैपर लगेंगे, तो इसके लिए पापा से पैसे ज्यादा ले लेते थे और उसे रंग बिरंगा कर देते थे। और लोग समझते थे कि क्या क्रिएटिव तरीका है, उन्हें क्या पता कि ये गरीबी में किया है, ये कोई क्रिएटिव तरीका नहीं है। और लोग बोलते थे देखो कितने सुंदर से तीन तीन कलर का जो है वो मिला करके जो है वो लाया है, एक तरफ अलग एक तरफ अलग, और इस दोनों साइड से क्या हो गया, अलग बन गया। मैंने नहीं बोला, मैं बिल्कुल चीजों को क्लियर बोलता हूं, लोग समझते कि नहीं है इनके पास, इसीलिए। मैं आपको नहीं बोलता हूं मैं गरीब आदमी, आप समझते हैं कि ये तो मालदार हैं इसीलिए अपने आप को क्या बोलते हैं। मैं आपको बोलता हूं कि मैं मेट्रो से आता हूं, आप बोलते कि अच्छा अच्छा नहीं सर थोड़े ज्यादा हाई फाई हैं लोग, आजकल जो है इन्वायरमेंट फ्रेंडली हुए हैं, इसीलिए जो है वो शेयरिंग वाले चीज का यूज करते हैं, इसीलिए कार से नहीं आते। सच्चाई ये है कि मेरे पास कार ही नहीं है। आप मानते ही नहीं, आप कहते कि नहीं ये बड़े लोग हैं इसीलिए ऐसे आते हैं। मैं आपको बोलता हूं मैं ओला उबर से नहीं जाता हूं, मैं शेयरिंग वाले ऑटो से जाता हूं, तो आप मानते नहीं। आप कहते हैं कि नहीं ऐसा सर इसलिए करते हैं, गरीबी के कारण नहीं, बल्कि एक ही गाड़ी में ज्यादा लोग जाएंगे तो इन्वायरमेंट क्या होगा, कम पॉल्यूट होगा। और आजकल तो ये ऐड भी आ रहा है कि ऐसा करना चाहिए, ऐड तो आज आ रहा है, मैं तो ये बचपन से कर रहा हूं क्योंकि मेरे पास तो है ही नहीं, और लोग तो आज जो है वो इन्वायरमेंटल फ्रेंडली हुए। तो कभी कभी जितना ज्यादा आप कहते हैं सच्चाई, लोग समझते कि नहीं ये उल्टा बोल रहे हैं, शायद इनके पास ज्यादा है और इसीलिए कह रहे हैं। तो हम लोग तो चार कलर का ले जाते थे कि हमारे पास था ही नहीं, लोग कहते थे क्रिएटिविटी, ठीक है जो भी है लेके गए। रूल होता था अगर मेरे भाई का जो है वो फ्रेंड का बर्थडे है तो मैं पकड़ के ले जाऊंगा गिफ्ट, और जब घर आ जाएगा तो भाई के हाथों में दूंगा, वो देगा। और अगर भाई के फ्रेंड का बर्थडे है तब भी दोनों ही जाते थे, तो अगर मेरे फ्रेंड का बर्थडे तो भाई पकड़ के लेके जाएगा और जब घर आएगा तो मेरे हाथों में दे देगा, मेरा फ्रेंड है तो मैं दूंगा।
अब गए वहां पे और जो है वो मान लीजिए कि उसी के फ्रेंड का बर्थडे, तो मैं पकड़ के गया, उसे दिया, उसने उसे दे दिया, हैप्पी बर्थडे जो जा। अब तो पूछिए मत, उसका सारा ध्यान उस पैकेट पे, और वो जो है वो उस पैकेट को रखा और हमारा ट्रीटमेंट जबरदस्त, सबको एक एक बार केक मिल रहा है हमें, और एक बार केक लेगा, हाँ तो क्यों नहीं, मैंने कोई व्रत रखा हुआ, खिला खिला, एक बार और कोल्ड ड्रिंक चलेगा, हाँ हाँ मिरिंडा पिला इस बार। तो कोल्ड ड्रिंक पे कोल्ड ड्रिंक ये सारा चीज जो हमें डबल मिल रहा है, हमारा ज्यादा अवभगत और दूसरे का कम, क्योंकि किसी के इतने छोटे वाले डब्बे, किसी के जो है वो छोटे छोटे पैकेट थे। अब जो है वो बार बार रूम जा रहा है, वो तो जल्दी से खोलना चाह रहा है कि इसमें है क्या, क्यूरियोसिटी। मैं भाई को बोल रहा हूं कि जा तू भी पीछे से जा, अगर यहां पे खुल गया तो पोल भी खुल जाएगा, अभी जो टेक केयर हो रहा है वो तो अच्छे तरह से ले ले। तो वो जाता था, क्या मैं तेरे बर्थडे में आया हूं, तू क्या गिफ्ट पकड़, अरे नहीं भाई चल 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 बैठते हैं। अब जो है वो खोलेगा तो गिफ्ट, लेकिन ये गिफ्ट कब खोलेगा? और क्या हमें बोलेगा कि इतना छोटा सा चीज इतने बड़े डब्बे में क्यों लाया? नहीं, क्योंकि उसे पता है उसने भी सरा हुआ ऐसा ही दिया था। अभी तो फिलहाल हमारा टेक केयर हो गया, तो हमने वो बड़ा सा डब्बा क्यों लिया था? सुरक्षित ले जाने के लिए, क्वालिटी मेंटेन रहे, नहीं, क्या करने के लिए? डेलिबरेटली क्या करना था और इंप्रेशन देना था कि इसमें बहुत बड़ा क्या है, इसमें जो है वो बहुत बड़ा क्या है हमारा गिफ्ट है। तो कह रहे हैं अगर हमने सेफ्टी के लिए या किस चीज के लिए, क्वालिटी के लिए, जैसे आप देखिएगा गणेश जी का मूर्ति खरीदिए या कोई भी इस तरह का क्रिस्टल का चीज, बड़ा सा डब्बा, उसके भीतर कागज के बहुत सारे कतरन जैसे होंगे और उसमें जो है वो कोने में गणेश जी होंगे और बोल रहे होंगे मैं इधर हूं, ठीक से निकालना। इसका मतलब इतने छोटू से गणेश जी जो है वो इतने बड़े डब्बे में, तो क्या इंप्रेशन ये कि बड़ा है? नहीं, लिखा हुआ है किस साइज के गणेश जी हैं, वो इसीलिए है, वरना गणेश भगवान के सूंड कहीं और होंगे, उधर कहीं और होंगे, टूट जाएगा, नहीं टूटेगा वो अगर वो ऐसे ही करके आ गया तो। तो ये किस चीज के लिए? सेफ्टी के लिए। आप जो कुरकुरे खरीदते हैं अगर वो उस तरह का पैकेट नहीं रहेगा तो आप खरीद के तो लाएंगे कुरकुरे, लेकिन खाएंगे च्युइंगम। देखिए कभी कुरकुरे के पैकेट को खोल करके रख दीजिए और उसके बाद खा करके देखिए, वो बिल्कुल जो है वो लगेगा दांतों में ही चिपक गया है, इसका मतलब वो क्रिस्पी नहीं रहेगा। ये इसीलिए क्योंकि उसमें एयर टाइट पैकेट में क्या किया गया है, रखा गया है। कह रहे हैं ये किसको मेंटेन करने के लिए, ये बेसिकली जो है वो क्वालिटी को मेंटेन कर। आप देखिएगा चाय वगैरह, चाय पत्ती या ये सब जो होता है, ये सारा कुछ इसी तरह के चीज में आता है। कहने कि अगर हमने इसको मेंटेन करने के लिए किया है तो क्या ये हमारा डिसेप्टिव पैकेज माना जाएगा? कहा नहीं। सेफ्टी और क्वालिटी के लिए क्या तो ये डिसेप्टिव पैकेज माना नहीं जाएगा, और अगर डेलिबरेटली किया है तो क्या माना जाएगा? Deceptive package. आप इसे लिखेंगे, डन कीजिए, फिर बात करते हैं।
आप लोग इस तरह का काम सब नहीं करते होंगे। सोचिए आप कितने बड़े लेवल पे जाइएगा। हम लोग ऐसे ही इन इन तरह के चिंदी चिंदी वाले काम करते थे, आप लोग तो हाई फाई काम सब करते हैं। नहीं, आप लोग इस तरह का काम करते होंगे नहीं ना? ये जो बर्थडे वगैरह में जो हम लोग करते थे, तो सोचिए आप लोग कितने बड़े लेवल पे जाइएगा। मैं तो छोटे मोटे लेवल पे पहुंचा।
पार्टी हो जाए पार्टी
अच्छा नहीं, हमें तो गिफ्ट ना दे तो मुक्के से मार मार के जान मार दे, अगली बार बर्थडे में ही ना बुलाए। हम तो बर्थडे मनाते ही थे इसलिए कि गिफ्ट नहीं। ये तो बड़े होने पे ना, छोटे में तो पापा के पैसे लगते थे ना, तो हम लोग को तो बस गिफ्ट से कंसर्न रहता था। नहीं, हम तो मनवाते थे, मनाएंगे कैसे नहीं।
नहीं हमारा तो मतलब मम्मी जाने नहीं देती थी किसी और के
अच्छा नहीं, हम तो जाते थे, इसलिए जाते थे कि हमारा किसी ने खाया तो हम भी क्या करेंगे।
सब मम्मी को याद रहता था कि उनने क्या दिया है, तो मम्मी बताती थी कि ये ये दिया था तो तू भी यही लेके जाइयो।
देखते ये अंतर है, क्लास का अंतर है। एक्चुअली हमें गिफ्ट भी खुद ही लाना रहता था, पैसे मिलते थे ना, तो ज्यादा क्यों खर्च करेंगे, जिसने जो दिया उसको क्या करते थे, वैसा ही देते थे। अब देखिए यही कहते हैं जीन कैसे कैरी होता है। मैंने ये बात अपनी बिटिया को कभी नहीं बताया है, लेकिन मेरी बिटिया एक बार गिफ्ट फाड़ रही थी पिछले ही बर्थडे को। रुत पापा रुत, पहले लिखने दे किसने क्या दिया है।
तो मैं बोला बेटा फाड़, रूत रूत रूत, और वो फट से अपना एक कॉपी ले आई। देखिए मुझे आश्चर्य लगा कि शायद ये जो कहते हैं ना, ये जीन कहीं ना कहीं जाता ही जाता है। कुछ कुछ एक्टिविटी तो ऐसा करता है जैसे मुझे एग्जैक्टली याद आ जाता है, जबकि वो चीज उसे बताया ही नहीं है। कहाँ पे कितनी बात आप इस तरह के चीजों को बताइएगा, ये तो ऐसे ही फ्लो में निकल जाता है। तो उसने बोला कि हम बोले बेटा इससे क्या होगा, फिर आर्या का भी बर्थडे आया था तो पता तो करना होगा आर्या ने क्या दिया था, तो उसको भी क्या किया जाएगा, हम भी जो है वो गिफ्ट देंगे। मैंने बोला ठीक है भाई, गरीब का बच्चा गरीबी वाली चीज को सीख रहा है। चलिए अब मान लीजिए कि आपने जो है कोई भी चीज पैकेट में खरीदा, आप देखते होंगे कि जिन चीजों को आप पैकेट में खरीदते हैं, पैकेट में जब आप चीजों को खरीदते हैं तो उसमें आप चीजों को खरीदिए, उसमें लिखा हुआ है एक केजी, चावल हो दाल हो, अलग अलग तरह के, और आप चावल के पूरे पैकेट को जो है वो गिरा दीजिए तराजू पे, जो हमारा स्केल है, और आप वजन करेंगे तो आपको वो एक केजी से थोड़ा सा कम दिखेगा। लेकिन यही चीज आप ध्यान से सुनिए, आप जो है वो टूथपेस्ट लीजिए, लिखा हुआ है उस पर भी सौ ग्राम पचास ग्राम क्या आते हैं ना, आप जो है वो उसे भी जो है ऐसे एकदम चीप चाप करके जो है पूरा मचोर मचोर करके पूरा निकाल लीजिए और उसका वजन कीजिए, आपको वो पचास ग्राम और आपको वो सौ ग्राम नहीं दिखेगा, उसमें और ज्यादा अंतर दिखेगा। आप जो है वो सॉस वगैरह का जो है वो सैसे लीजिए और उसको जो है आप इस तरह से कीजिए, आप देखिए कि आपको कम दिखेगा, इसका मतलब उसमें कमी है क्योंकि उस पर तो लिखा हुआ है एक केजी। कहा गया कि यह कमी इसीलिए है क्योंकि उस पैकेट में भी जो है वो कुछ चीज क्या रह गया, चिपका हुआ रह गया, उसमें कुछ सटा हुआ रह गया। और यही तो आपके पेस्ट के साथ भी होता है। पेस्ट में आप कितना भी, आप अगर थक गए हैं तो किसी ताकतवर को दे दीजिए, दो दिन वो उससे ब्रश कर लेगा। और ये होता भी था, जब पेस्ट पूरे खत्म हो गए तब भी जो है उसको पीच पीच करके जो है वो दो दिन चला लिया, और भी हो गया तो बीच से क्या कर दिया, काट करके जो है इधर से घुसा करके एक दिन हो गया और इस साइड वाले से एक दिन जो है वो हो गया। इसका मतलब उसमें लगा हुआ था तब ना हो गया। और मैंने उससे जब सारा कुछ निकाला तो वजन थोड़े कम मिले, तो क्या वजन कम नहीं मिल सकता है? इसका मतलब क्या कम दिया गया था? नहीं। कहने की यही चीज यहां पे लिखा हुआ है, आप कुरकुरे वगैरह का ही आप पूरा पैकेट ऐसे करके उलट दीजिए, फिर भी देखिएगा कोपचे कोपचे में चारों कॉर्नर में थोड़ा थोड़ा सा जो नमकीन वाला बचा हुआ है, तभी तो बाद में ऐसे ले लेके चाटते हैं। कह रहे इसका मतलब उतने से तो कमी आएगा। अब ये डिपेंड करता है कि उसका नेचर क्या है। जैसे सॉस, उसमें ज्यादा चिपका हुआ रह जाएगा अगर सॉस के पैकेट को, शैम्पू उसमें ज्यादा रह जाएगा। लेकिन यही आप चावल और दाल जैसा चीज पैकेट में लीजिएगा तो बहुत कम का अंतर आएगा, क्योंकि वहां पे जो है वो उसका प्रॉपर्टी ही नहीं है चिपकने जैसे का। तो कह रहे हैं कि अगर आपको लगता है कि किसी भी तरह का दिक्कत है किस चीज में वेट और मेजर को लेकर के, तो आप कंप्लेन कर सकते हैं। किसको?
डायरेक्टर या जिसको डायरेक्टर ने क्या किया है, ऑथराइज किया। ये डायरेक्टर कौन है? कंपनी के डायरेक्टर। अच्छा अच्छा, करण जौहर के बारे में आप बात कर रहे हैं, यश चोपड़ा के बारे में, संजय लीला भंसाली के बारे में। ये डायरेक्टर किसके हैं? हाँ जी, लीगल मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट के जो डायरेक्टर हैं, जो हेड हैं, उसको क्या बोल रहे हैं वहां पे हम? उनके पास कंप्लेंट कर रहे हैं। किस चीज को लेकर के? क्वांटिटी को लेकर के या किसी और मैटर को लेकर के। अगर आपने कंप्लेन किया तो फिर क्या होगा? इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हुआ। इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट होने के बाद क्या निकल करके आएगा? फाइंडिंग। अब जब फाइंडिंग निकल के आया तो इसमें जो आया वो देखिए, इन्होंने एक शेड्यूल बना दिया और बोला कि अगर चावल दाल जैसा चीज है तो हो सकता है एक केजी अगर है तो इसमें जो है वो दो ग्राम का अंतर आएगा। अगर वो एक केजी है तो कितने का? दो ग्राम का। बोला कि कुछ भी कर लीजिए आएगा। फिर उन्होंने बता दिया अगर सौ ग्राम का पेस्ट है तो उसमें फाइव ग्राम तक के अंतर आएंगे। किस चीज के होने के कारण? चिपके होने के कारण। इसका मतलब अलग अलग चीज का अलग अलग होगा। अगर इन्वेस्टिगेशन करने के बाद रिजल्ट क्या आया वो देखिए, नतीजा क्या निकला कि डिफिशियंसी तो है, कमी है, लेकिन ये कमी कितना है? Double the maximum permissible error. वो कितना है? पांच ग्राम। इसका डबल कितना होगा? अगर दस ग्राम तक की कमी आई है तो वैसे केस में एक्शन लिया जाएगा। क्या लिया जाएगा? लेकिन अगर ये उससे भी ज्यादा आ गया तो इलेवन ग्राम का एरर आ गया तो कह रहे हैं कि जो एक्शन लेना है वो तो लिया जाएगा, लेकिन इमीडिएटली चीजों को क्या किया जाएगा? इसका मतलब सीवियर एक्शन, फटाफट अब पहले उसको क्या करो, सीज करो, बाकी कार्रवाई बाद में करेंगे। लेकिन ये जो आपका डिफरेंस है, ये अगर मैक्सिमम परमिसेबल लिमिट के जो है वो डबल तक है तो कहते लेंगे एक्शन और जांच पड़ताल करेंगे, लेकिन अगर उससे ज्यादा आ गया तो वो सब बाद में, इमीडिएटली इसका मतलब ये गड़बड़ है और इससे कम नहीं होना चाहिए। तो कहा कि ये एक्शन किस केस में? जब क्वांटिटी में क्या हो, डिफरेंस हो तब। ये भी आपको लिखना रहेगा, आपको ये अपने बुक में नहीं दिखेगा। डन कीजिए फटाक से, फिर बात करते हैं। और जिन चीजों के बारे में बोलूं कि नहीं दिखेगा उन चीजों को ये नहीं कि पढ़ेंगे नहीं, बल्कि उल्टा थोड़ा और ध्यान रखिएगा कि कुछ पर्पस है कि वो बुक में नहीं है, फिर भी आपको क्या किया जा रहा है, लिखाया जा रहा है, तो थोड़े ध्यान से इन चीजों को देखेंगे।
हम्म।
चलिए, तो हमने अभी तक लीगल मेट्रोलॉजी में सबसे पहले डिस्कशन किया कि ये एक ऐसा एक्ट है जो इसलिए बना था कि अगर हम किसी चीज को वेट में लें, मेजर करके लें या पैक्ट में लें, तो हमें उतना मिले जितना क्या कहा गया है, कहा गया है। अगर उसमें कोई डेविएशन है तो उसको चेक करने का हमने तरीका देखा और अथॉरिटी के पास जाने का तरीका। लेकिन अब जो क्वेश्चन अराइज होता है वो ये है कि आज के डेट में ट्रेड तो ग्लोबल होता है, तो ये जो हमारे एक केजी, दो केजी इस तरह के जो भी बटखारे हैं, क्या इसका कोई शेप और साइज को लेकर के कोई रूल है, या किसी को मन तो एक केजी का जो है वो गोला वाला रखे, किसी को हो तो पेंटागन में रखे, किसी को हेक्सागन, कोई हो तो ट्रायंगुलर शेप का एक केजी का बटखारा रखे। क्या इस पे कोई स्टाम्प और सील होना चाहिए जो इस बात को रिकॉग्नाइज करे कि यस, ये सही वाले बंदे का है और ये सब गलत तरीके से बनाया हुआ है? क्या इंटरनेशनल लेवल पे जो है वो कोई बॉडी है, ऑर्गेनाइजेशन है जो इन चीजों को देखती है? क्या कोई इसको सर्टिफाई करने का कोई जो है वो तरीका है? और अगर है, और डायरेक्टर जो हमारे हैं लीगल मेट्रोलॉजी के, या ये जो लीगल मेट्रोलॉजी है, ये किस किस तरह के जो है वो लोगों को मैन्युफैक्चरिंग करने का परमिशन देती है, कौन कौन से लोग वेट और मेजरमेंट करने वाले इंस्ट्रूमेंट के मैन्युफैक्चरर माने जाएंगे? तो इन चीजों का जवाब हमें मिलेगा नेक्स्ट एपिसोड में। तो यहां तक के चीजों को क्या करेंगे, अच्छे से रिवाइज कर लेंगे। तो चलिए, फिलहाल आपके लिए मेरी आज की सारी सेवा समाप्त। Thank you very much, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।